नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel target with AJAY SIR में। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती की मेडिकल प्रक्रिया कब से शुरू हो रही है इस पर चर्चा करेंगे और साथ ही बावन हज़ार जो UP Police में नई वैकेंसी आने वाली है इस पर भी विस्तृत चर्चा करेंगे, ठीक है। और देखेंगे कि उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती का मेडिकल कब से शुरू हो रहा है, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों बता देना चाहता हूं कि जो हमारे सभी भाई बहन, जो हमारे सभी दोस्त हैं, उनका रिजल्ट आए हुए लगभग चार महीना हो चुके हैं और वो सभी लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके हैं कि सर ऐसा लगता है कि वैकेंसी नहीं होगी, मेडिकल का कुछ अभी तक नोटिस नहीं आया, क्या वैकेंसी होगी या नहीं होगी। ऐसा तो नहीं है कि दो हज़ार बीस में मेडिकल नहीं होगा या दो हज़ार इक्कीस में एक ही बार मेडिकल होगा, वैकेंसी जो नई वैकेंसी पद है वो आएगी या नहीं आएगी, ये आपके क्वेश्चन है बहुत सारे, ठीक है, जो आप बार बार कमेंट करते हैं सर एक वीडियो बना दीजिए। तो मैंने बहुत ही ज़्यादा इस पर विश्लेषण किया और काफ़ी लोगों से बात किया और काफ़ी लोगों से बात करने के बाद मैं जो इस वीडियो में बताना चाहता हूँ इससे आपके सारे क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे दोस्तों। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और तीन से चार मिनट का वीडियो होगा तो वीडियो लास्ट तक देखेंगे और वीडियो पसंद आए तो लाइक करेंगे, अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हमारे जानने में जितने भी लोग UP Police डिपार्टमेंट में हैं उनसे मैंने बात की, ठीक है, या जो नए बच्चे हैं जगह जो नए बच्चे गए हैं जो ट्रेनिंग करें उनसे भी बात हुई, तो वो ट्रेनिंग उनकी ख़त्म होने वाली है और उनकी ट्रेनिंग बहुत जल्द ख़त्म होने वाली है। और उनका भी कहना है, या जो हमारे जानने में UP Police में है डिपार्टमेंट में है, उन्होंने अपने आला अधिकारियों से बात की और उनका कहना है कि बच्चे बिल्कुल भी परेशान न हो। देखिए लगभग अट्ठारह से बीस हज़ार, ठीक है, लगभग अट्ठारह से बीस हज़ार बच्चों को जुलाई के अंत माह में मेडिकल के लिए बुला लिया जाएगा, ठीक है, जुलाई के अंत माह में मेडिकल के लिए बुला लिया जाएगा और जल्द ही आपका नोटिस भी जारी कर दिया जाएगा मेडिकल संबंधी। तो आप लोग बिल्कुल भी परेशान ना हो। उनका कहना है कि लगभग जुलाई के अंत माह में अठारह हज़ार बच्चों को मेडिकल के लिए बुलाया जा रहा है, आला अधिकारी को कहना है। और जो लोग ट्रेनिंग दे रहे हैं उनका भी कहना है कि अब ट्रेनिंग उनकी ख़त्म हो चुकी है और इनको मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा और अगस्त मंथ में, ठीक है, अगस्त में ये ट्रेनिंग पे बच्चे चले जाएंगे, ठीक है। इसके बाद से दूसरा बैच जाएगा और दूसरा बैच का भी मेडिकल होगा तो ये ट्रेनिंग पे चले जाएंगे, ठीक है। आपको पता है कि UP Police की जो ट्रेनिंग होती है केवल यूपी में नहीं बल्कि ऑल इंडिया कहीं भी कराई जाती है, ठीक है। तो ये भी जल्दी ट्रेनिंग पे चले जाएंगे क्योंकि ट्रेनिंग के लिए काफ़ी, अब जहाँ पे ट्रेनिंग होती है वहाँ पे लगभग काफ़ी ज़्यादा मतलब जगह है ट्रेनिंग के लिए, ठीक है। तो आपकी ट्रेनिंग हो सकती है, अब इसमें कोई भी दो राय नहीं है। कोरोना की वजह से थोड़ा सा लेट हो रहा है लेकिन ज़्यादा लेट भी नहीं है, चार महीना हुए रिजल्ट आए हुए, तो आप लोग परेशान ना हो। मेडिकल तो आपका इस महीने स्टार्ट हो जाएगा और अगस्त माह में आप लोग ट्रेनिंग पे चले जाएंगे। और रही बावन हज़ार नई वैकेंसी की बात, तो बावन हज़ार नई वैकेंसी की बता दूं तो जहाँ तक मुझे न्यूज़ मिल पा रही है, ठीक है, जहाँ तक मुझे न्यूज़ मिल पा रही है, अगस्त के, अगस्त लास्ट वीक में, ठीक है, अगस्त लास्ट वीक में विज्ञप्ति जारी की जाएगी, नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। बावन हज़ार नई वैकेंसी संबंधी आपको पता है कि लगभग डेढ़ लाख सीटें खाली थी यूपी में, UP Police संबंधी तीन साल पहले, जो अट्ठारह में वैकेंसी आई थी, उन्नीस में वैकेंसी आई थी और 2020 में भी वैकेंसी आनी थी, लेकिन किसी कारणवश से 2020 में वैकेंसी नहीं आ पाई। जो आपको पता है कि कोरोना की वजह से 2020 में वैकेंसी नहीं आई। सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि तीन साल में यूपी सरकार इस वैकेंसी को कंप्लीट करे, तो अट्ठारह में वैकेंसी निकली थी बयालीस हज़ार के आसपास, बयालीस हज़ार पाँच सौ, उसके बाद से उन्नीस में आई आपकी उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ, अब रही बावन हज़ार लगभग पद खाली है, तो बावन हज़ार पे वैकेंसी होने वाली है। तो जहाँ तक मुझे न्यूज़ मिल पा रही है कि अगस्त लास्ट मंथ में नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा और जो फॉर्म भरे जाएंगे वो सितंबर में फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है, सितंबर से फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे और आपका जो एग्ज़ाम होगा वो लगभग दिसंबर और जनवरी में कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है, दिसंबर जनवरी में कंडक्ट कराया जाएगा। ये थी बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़ जो मैंने इस पर बहुत ही ज़्यादा विश्लेषण किया है। और जो हमारे दोस्त हैं, जो हमारे मित्र हैं, हमारे रिलेटिव हैं, जो UP Police डिपार्टमेंट, उनसे बात की, उन्होंने अपने आला अधिकारियों से बात की, उसके बाद से जो अपडेट निकल के सामने आ रही है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो वीडियो पसंद आया तो दोस्तों मैं शेयर करें और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें। मिलते हैं फिर एक नई अपडेट के साथ। और नई अपडेट के लिए आप लोग चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, thank you so much. अपना और अपनों का ख्याल रखें और आप लोग बिल्कुल भी परेशान ना हो। आप लोग बस ये है कि कहीं बाहर ना निकले, जिनका मेडिकल कराना कहीं बाहर ना निकले, भाग दौड़ ना करें, ठीक है। ज़्यादा आप लोग परेशान ना हो कि कोई भी दिक्कत हो जाएगी तो फिर मेडिकल में आप लोग अनफिट हो जाएंगे। Thank you for watching, thank you so much, have a good day. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।